सबको मेरा प्रणाम है, नमस्कार है। प्यारे बच्चों, अब बर्दाश्त नहीं होता, सच में बर्दाश्त नहीं होता है। जो बच्चों का चेहरा देखते हैं तो अजीब सा लगता है, लगता है क्या जवाब दें हम उसको, क्या कहें हम उससे। कहते हैं कभी-कभी शब्दहीन हो जाता हूँ। जब बच्चे आते हैं तो उनका चेहरा देखने के बाद बड़ी अजीब सी बेचैनी हो जाती है, गुस्सा भी आता है, फिर समझदारी से भी काम लेने की कोशिश करते हैं। जब बच्चे आते हैं और खड़े-खड़े नौजवान रोने लगते हैं तो बड़ा गंदा फील होता है। मेरे दोस्त, अब बर्दाश्त नहीं होता है। कभी-कभी तो मन करता है कि फिजिकल प्रोटेस्ट ही करें, जैसा कि आपका भी मन करता होगा कि वैकेंसी नहीं दिया जा रहा है तो सर फिजिकल प्रोटेस्ट ही कर दीजिए। मेरे दोस्त, आपको भी पता है फिजिकल प्रोटेस्ट अगर यहां से हमने शुरू किया तो तबाही आ जाएगी, ये सबको पता है। एक बार फिजिकल प्रोटेस्ट आपने देखा भी है एनटीपीसी के टाइम में, उसका केस अभी भी मेरे ऊपर है और एक नहीं कम से कम 300 धाराएं हैं मेरे ऊपर। ट्रेन में बम मारने की धारा है, ट्रेन में आग लगाने की धारा है, सरकारी सामान के चोरी करने की धाराएं हैं, ये सारी धाराएं लगी हुई है। लेकिन मेरे दोस्त, कितना लोग बर्दाश्त करेगा? 2018 में वैकेंसी आई थी, 18 19 फरवरी, 18 के फरवरी में वैकेंसी आई थी, 18, 19, 20, 21, 22, 23, छठा साल चल रहा है। अब कब तक ढाढ़स बांधेंगे बांधेंगे बच्चे? अब उनके ढाढ़स बांधने का अंत आ गया है। अब कुछ ना कुछ करना होगा और सबको मिल के करना होगा। मेरे अकेले के बस की बात नहीं है, मैं अकेले ये चीजें नहीं कर सकता, सबको मिल के करना होगा। मेरे दोस्त, यहां पर क्या समस्या है, इस अभी जैसे ही हम ये वीडियो डालेंगे आप इस सेक्शन की बात करोगे कि सर फिजिकल प्रोटेस्ट करो। मेरे दोस्त, होता यह है, जो मैं बिहार के राजधानी पटना में हूं अभी, यहां से जब फिजिकल प्रोटेस्ट शुरू होता है तो जिस पार्टी के लिए फिजिकल प्रोटेस्ट होगा या कुछ असामाजिक तत्व उसमें आएंगे और उस फिजिकल प्रोटेस्ट को दंगा का रूप दे देते हैं, जो गलत है। फिजिकल प्रोटेस्ट अगर संविधान के हिसाब से हो, संवैधानिक तरीके से हो तो सही है, लेकिन अगर फिजिकल प्रोटेस्ट असंवैधानिक हो तो वो गलत है। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि फिजिकल प्रोटेस्ट में कुछ असामाजिक 10 से 15 तत्व घुस जाते हैं। पता चला फिजिकल प्रोटेस्ट मैंने शुरू किया और मैंने सारे बच्चों से हाथ जोड़कर नम्र निवेदन किया कि आप शांतिपूर्वक चलें, और जब वो बच्चे कुछ दूरी तक जाते हैं तो उसमें से नए 10-12 लोग ऐसे उभर कर सामने आ जाते हैं कि वो बच्चे मेरी भी बात नहीं मानते, उनको लगता है यही 10-12 लोग अच्छे सही कह रहे हैं और मैं गलत कर रहा हूं। ऐसा लगभग 6 से 7 प्रोटेस्ट हमने किया, उसमें ऐसा देखा गया है।
और वो असामाजिक तत्व होते हैं जो बच्चों को गलत दिशा में मोड़ देते हैं। पिछले बार भी यही हुआ एनटीपीसी के आंदोलन के टाइम में 10 से 12 बच्चे जेल गए। मेरे ऊपर केस है, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन 10 से 12 बच्चे जेल गए। उनका कैरियर तबाह हो गया, चौपट हो गया। तो मैं नहीं चाहता कि मेरे कारण एक भी कैरियर तबाह हो, चौपट हो, लेकिन कहीं ना कहीं अब बर्दाश्त नहीं होता है, क्योंकि अब सब लोग मजबूर हो गए हैं। बार बार अश्विनी वैष्णव जी ये कहते हैं कि हमने पाँच लाख नौकरी दी। अरे भाई मेरे, पाँच लाख नौकरी आपने 2018 में दी, उसके बाद हर साल खाली बिहार से तेरह लाख युवा इंटर पास करते हैं। तेरह पचे पैंसठ लाख युवा तो ऐसे ही इंटर पास करके बेरोजगार बैठे हुए हैं, सिर्फ़ बिहार बिहार के। उत्तर प्रदेश जोड़ लो, एक करोड़ युवा वहाँ बेरोजगार बैठे हुए हैं। राजस्थान जोड़ लो, हरियाणा जोड़ लो, पंजाब जोड़ लो वेस्ट बंगाल जोड़ लो, झारखंड जोड़ लो। ये जो हिंदी भाषी क्षेत्र के बच्चे हैं, जो सिर्फ़ और सिर्फ़ रेलवे की वैकेंसी पर डिपेंडेंट है, जिनका इंग्लिश कमज़ोर है, उनको क्या दे रहे हैं आप? 2018 से अभी तक क्या युवा इंटर पास नहीं किए, ग्रेजुएट नहीं हुए, उनको क्या मिला आपकी सरकार में? तो ये बड़ा सवाल है। तो मेरे दोस्त, अभी हमने इस पर भी हम लोग विचार करेंगे अंतिम समय में। लेकिन एक और प्रहार हम लोग डिजिटली करने वाले हैं, जैसा कि सभी टीचरों से बात हुई है, जितने भी शिक्षक हैं, गणमान्य शिक्षक हैं, सभी शिक्षकों से बात हुई है, सबने तीस तारीख का भरोसा दिया था और सब लोग मिलके, हाँ ये मेरा कैंपेन नहीं है, हाँ मैंने स्टार्ट ज़रूर किया है, लेकिन ये मेरा कैंपेन नहीं, मेरी औकात नहीं है इस कैंपेन को सफल बनाने की। लेकिन अगर सब लोग मिलके इस कैंपेन को सफल बनाना चाहेंगे तो ज़रूर सफल होगा। DIGITAL PROTEST एक बार फिर से हम लोग करने जा रहे हैं और इस DIGITAL PROTEST का, इस बार का अब TWITTER का नाम बदल के चला एक्स रख दिया गया है, तो आप एक्स नाम से डाउनलोड करेंगे TWITTER को। और इस बार TWITTER MAHA CAMPAIGN होने जा रहा है, आपके भविष्य के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तीस ग्यारह दो हजार तेईस को सुबह दस बजे सभी टीचरों की सहमति से ये रखा गया है। मेरे दोस्त, ये जो हैशटैग है इसको हम लोग सब मिलके इस बार बहुत बड़ा TWITTER CAMPAIGN करने वाले हैं। तीस ग्यारह दो हजार तेईस को, मतलब आज तक के रेलवे के इतिहास का सबसे बड़ा TWITTER CAMPAIGN पिछले बार था, जहाँ 21 लाख बच्चों ने ट्वीट किया था। इस बार हम लोग उससे भी बड़ा TWITTER CAMPAIGN करेंगे और कोशिश करेंगे कि इससे भी ज्यादा ट्वीट हो और ये चीजें सरकार तक पहुँचे। इसके लिए सब लोग मिलकर प्रयासरत रहेंगे और ये हमारे कम्युनिटी में भी डाल दिया गया है। एक बार फिर से हम आपको बता दें, TWITTER का नाम चेंज करके एक्स रख दिया गया है। अब TWITTER अब एक्स के नाम से प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, जिनके पास नहीं है वो डाउनलोड कर लीजिए। आपके भविष्य के लिए, आपके परिवार के लिए यह जरूरी है। दिनांक तीस ग्यारह दो हजार तेईस सुबह दस बजे इस बार का हैशटैग रहेगा hashtag Modi ji M capital है, बाकी स्मॉल है, अंडरस्कोर रेलवे आर कैपिटल है, बाकी स्मॉल है, वैकेंसी भी कैपिटल है, बाकी स्मॉल है, दो में डी कैपिटल है, ओ स्मॉल है। सारे का पहला लेटर जो है वो कैपिटल है और सबका बाकी जो सेकंड लेटर है वो क्या है, स्मॉल है। तो हैशटैग में कोई भी गड़बड़ी ना करें, सबको, सब लोग अपने सभी सोशल मीडिया स्टेटस में लगाएँ और 30 नवंबर 2023 तक ना बदलें। ये हमारा आपसे हाथ जोड़कर नम्र निवेदन है। सिर्फ कहने से नहीं होगा कि वैकेंसी नहीं है, वैकेंसी नहीं है, सबको पढ़ाई के साथ साथ लड़ाई भी करनी होगी। तो मेरे दोस्त, हम उम्मीद करते हैं कि सब लोग इस वैकेंसी में, इस महा TWITTER कैंपेन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। कहते हैं मेरे दोस्त, निराशा के बाद आशा की किरण जरूर निकलती है। एक दिन ऐसा भी आएगा जब वैकेंसी हम लोगों के पास होगी। हम आपको विश्वास दिलाते हैं, अगर हम लोग अभी सही तरीके से अपने मांग को रख पाते हैं तो सबको पता है कि 2024 में चुनाव है, तो वैकेंसी अगर सही तरीके से सरकार तक हमारी मांगे पहुँच गई तो जरूर आएगी। सरकार की मजबूरी है हम लोगों की बातों को सुनना, लेकिन हम लोग सरकार तक अगर अपनी गुहार नहीं पहुँचा पाएँगे तो फिर ये वैकेंसी नहीं आएगी। तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि सब लोग मिलकर इस महा TWITTER कैंपेन को सफल बनाएँगे। और सब लोग, ये जो हम पोस्ट आप देख रहे हैं, ये जो स्लाइड देख रहे हैं, ये मेरे कम्युनिटी में लगा हुआ है, सभी टीचर की कम्युनिटी में लगेगा। वहाँ से कॉपी करें, पेस्ट करें और अपने स्टेटस में, हर सोशल मीडिया स्टेटस में लगाएँ और अन्य बच्चों को भी जोड़ें, क्योंकि अकेले भगत सिंह से यह देश आजाद नहीं होगा, सबको मिलकर साथ देना होगा। अकेले मैं वैकेंसी नहीं दिलवा सकता, अकेले आप वैकेंसी नहीं दिलवा सकते, हम सब लोग आपके साथ आएँगे तब वैकेंसी आएगा। सभी टीचर साथ हैं, क्या आप साथ हैं? तो जरूर कमेंट कीजिएगा और उम्मीद करेंगे कि इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करके अन्य बच्चों तक पहुंचाइएगा। Thank you very much, love you all, नमस्कार।